हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Kriti singh और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel law easy notes, जहां पर हम आपको लॉ को आसान भाषा में समझाने का प्रयास करते हैं। दोस्तों, टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा आज का टॉपिक है धन विधेयक और वित्त विधेयक। धन विधेयक और वित्त विधेयक क्या होता है, यह कैसे पारित होता है, किस सदन में पारित होता है और इन दोनों में अंतर क्या है, आज हम यह आपको बताएंगे। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं धन विधेयक की। धन विधेयक वे विधेयक होते हैं जिनमें सरकार द्वारा कर लगाना, कर की दर बढ़ाना या कम करना, संचय निधि से धन निकालना या जमा करना, यह सब धन विधेयक के अंतर्गत आते हैं। दोस्तों, अब आता है हमारा वित्त विधेयक। वित्त विधेयक का उल्लेख हमारे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 117 एक और 117 दो में किया गया है। ऐसे विधेयक जिनका संबंध वित्तीय मामलों से होता है वित्त विधेयक कहलाते हैं। दोस्तों, अब हम बात करते हैं धन विधेयक और वित्त विधेयक में अंतर की। इन दोनों में अंतर क्या होता है, आइए जानते हैं। दोस्तों, धन विधेयक और वित्त विधेयक में जो अंतर होता है उसको आज हम एक साथ पढ़ेंगे, जिससे आप लोगों को कंफ्यूजन नहीं होगा। दोस्तों, धन विधेयक भारतीय संविधान के आर्टिकल 110 में दिए गए विषय से संबंधित है, जबकि वित्त विधेयक भारतीय संविधान के अनुच्छेद 110 में दिए गए विषयों के साथ साथ अन्य विषयों से भी संबंधित है। इसका उल्लेख भारतीय संविधान के आर्टिकल 117 में दिया गया है। दोस्तों, प्रत्येक धन विधेयक जो होता है वह वित्त विधेयक होता है, लेकिन प्रत्येक वित्त विधेयक धन विधेयक नहीं होता है। दोस्तों, धन विधेयक को पारित करने की जो प्रक्रिया होती है वह भारतीय संविधान के अनुच्छेद 109 में दी गई है और वित्त विधेयक को साधारण प्रक्रिया द्वारा पारित किया जाता है। धन विधेयक को पारित करने से पूर्व राष्ट्रपति की अनुमति लेना अनिवार्य होता है और वित्त विधेयक में भी राष्ट्रपति की अनुमति लेना अनिवार्य होता है। धन विधेयक को केवल लोकसभा में पेश किया जा सकता है, इसको राज्यसभा में पेश नहीं किया जा सकता है, और जबकि वित्त विधेयक को दोनों सदनों में पेश किया जाता है। दोस्तों, धन विधेयक को केवल किसी मंत्री के द्वारा ही पेश किया जाता है, जबकि वित्त विधेयक को किसी मंत्री के अलावा अन्य सदनों सदस्यों द्वारा भी पेश किया जा सकता है। दोस्तों, धन विधेयक जब लोकसभा में पास हो जाता है उसके बाद वह राज्यसभा में भेजा जाता है। यहाँ पर राज्यसभा लोग धन विधेयक को अधिकतम चौदह दिनों तक ही अपने पास रोक के रख सकती है, जबकि वित्त विधेयक को संसद में पेश होने के लिए पचहत्तर दिनों के भीतर पारित करना अनिवार्य होता है। इसको राज्यसभा छः महीनों तक अपने पास रोक के रख सकती है। धन विधेयक को केवल लोकसभा में पारित होने के बाद ही राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के लिए राष्ट्रपति के पास भेजा जाता है, जबकि वित्त विधेयक को राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के लिए दोनों सदनों में पास हो जाने के बाद ही भेजा जा सकता है। दोस्तों, धन विधेयक को राज्यसभा द्वारा संशोधित या अस्वीकार नहीं किया जा सकता है, इसलिए धन विधेयक में राष्ट्रपति संयुक्त बैठक नहीं बुला सकते हैं, लेकिन वित्त विधेयक को राज्यसभा अस्वीकार या संशोधित कर सकती है। उसके पास यह अधिकार होता है कि वह वित्त विधेयक में संशोधन करे या उसे अस्वीकार करे। दोस्तों, यदि राज्यसभा ऐसा करती है तो राष्ट्रपति उस वित्त विधेयक पर संयुक्त बैठक बुलाकर मंत्रणा कर सकते हैं। दोस्तों, यह था हमारा आज का टॉपिक धन विधेयक और वित्त विधेयक में अंतर। I hope दोस्तों आप सभी को धन विधेयक और वित्त विधेयक में अंतर समझ में आ गया होगा और आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए और लॉ को आसान भाषा में समझने के लिए हमारे YouTube channel law easy notes को सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएँ कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।